Hello friends, how are you? I am Ankit Pandey and welcome to my YouTube channel. तो फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे एक मेडिसिन की जिसका नाम है CYCLAMEN EUROPAEUM, जो कि कुछ हद तक पल्साटिला से मिलता जुलती मेडिसिन है। तो आज हम यहाँ पर CYCLAMEN EUROPAEUM के constitution और guiding symptoms को पढ़ेंगे। इसके बाद इसके mind rubrics को भी उठाएँगे और उसको पढ़ेंगे। तो अब तक अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, इस वीडियो को लाइक कीजिए ताकि इसी तरह के और भी videos आप तक पहुँच सकें। तो आइए शुरू करते हैं हम अपना टॉपिक CYCLAMEN EUROPAEUM। तो फ्रेंड्स, CYCLAMEN EUROPAEUM का कॉमन नेम जो है वो है सोरब्रेड। इसके प्रूवर डॉक्टर हनीमैन सर हैं और ये फैमिली प्रीमुलेसियाई से बिलोंग करती है। अब हम साइक्लामेन के constitution की बात करेंगे तो ये होते हैं ल्यूकोफ्लैग्मेटिक, पेल एंड एनेमिक। ल्यूकोफ्लैग्मेटिक का मतलब होता है कि, अ, पैलर स्किन, मतलब ये एनेमिक पेशेंट हैं तो इसलिए पैलर स्किन, और इनका जो ब्रीदिंग रेट होगा वो स्लो एंड शॉर्ट होगा। इनका जो सर्कुलेशन होगा वो स्लगिश टाइप का होगा और इनके स्किन और लिम्फेटिक्स में इन्फ्लामेशन की टेंडेंसी होती है। टेम्परामेंट की बात करें तो ये फ्लैगमेटिक और इरिटेबल टेम्परामेंट के होते हैं। थर्मल में ये चिली पेशेंट हैं और थर्स्ट इनका थर्स्टलेस है। मियाज्म की बात करें तो इनमें सोरिक और साइकोटिक मियाज्म पाया जाता है। अब हम साइक्लामेन के guiding symptoms की बात करेंगे जो कि पल्साटिला से मिलती जुलती मेडिसिन है, एक दो symptoms को छोड़कर। जैसे पहला symptoms है aversion to open air. Cyclamen में ओपन एयर से एवर्जन होता है, जबकि पल्साटिला में डिजायर होता है ओपन एयर का। Deranged menses in pale chlorotic women attend with headache, vertigo and dim vision. Cyclamen में मेंसेस जो होता है वो डिरेंज होता है और जो वोमेन होती है वो क्लोरोटिक मतलब एनेमिक वोमेन है जिनमें खून की कमी होती है, और इनमें headache, vertigo and dim vision जैसी, अ, symptoms मिलते हैं। पल्साटिला की तरह इसमें वीपिंग डिस्पोजिशन है। The patient is mentally sad, irritable, morose and desire to be alone. इसमें डिजायर होता है फॉर लेमनेड, मतलब नींबू पानी का इसमें डिजायर होता है, और एवर्जन जो है वो fat, meat, bread and butter, ordinary food and beer और पॉर्क डिसएग्री होता है। एपेटाइट की बात करें तो जब ये, इसे भूख तो बहुत लगती है, बट जब ये थोड़ा सा भी कुछ खा ले तो उससे इसे नोजिया जैसी फीलिंग आती है। Satiety after a few mouthful and then he loathes food which cause nausea. Taste जो होता है वो साल्टी होता है, saliva and all food taste salty. Pain की बात करेंगे तो प्रेसिंग, ड्राइविंग और tearing of parts where the bones are least cover as tibia, back of hand, मतलब, अ, बॉडी का वो पार्ट जो बहुत कम कवर होता है वहाँ पर इन्हें प्रेसिंग, ड्राइविंग, टीयरिंग पेन हो सकता है, जैसे कि टीबिया हुआ और बैक ऑफ हैंड हुआ, जो कि बहुत कम ढके होते हैं।
Burning sore pain in heels when sitting, standing, walking in open air. देखिए, इन्हें ओपन एयर से एवर्जन है, इसलिए अगर ये ओपन एयर में बैठे हों, खड़े हों या फिर चलते रहें तो उससे इनके हील्स में बर्निंग सोर पेन होगा। अब हम साइक्लामेन के मेंटल जर्नल्स के बारे में बात करेंगे तो उसमें पहला पॉइंट आता है एलिमेंट्स। तो इसको फ्रॉम सप्रेस्ड ग्रीफ, मतलब अपने दुख को शो नहीं कर पा रहा है, उसको सप्रेस कर रहा है, इससे उसको प्रॉब्लम होगी। And terrors of conscience, terror terrors of conscience का मतलब होता है कि उसे ऐसा लगता है कि जो वो काम कर रहा है वो सही कर रहा है या गलत, कहीं उसमें कुछ गलती ना हो जाए, इस तरह की फीलिंग उसके अंदर आती है। फ्रॉम ड्यूटी नॉट डन, मतलब जो वो ड्यूटी कर रहा है, काम कर रहा है, वो पूरे रिस्पॉन्सिबिलिटी के साथ वो नहीं कर पाया। और बैड एक्ट कमिटेड, मतलब या फिर जो ड्यूटी किया उसमें कुछ गड़बड़ी कर दिया, तो इससे इसको प्रॉब्लम होती है, ये इसके लिए एलिमेंट्स का काम करेगा। नेक्स्ट है ग्रेट सैडनेस, मतलब बहुत ज़्यादा दुख होगा। एंड पीविसनेस, इरिटेबल, मतलब बहुत ज़्यादा चिड़चिड़े होंगे। मोरस, बहुत ज़्यादा सैड होंगे। इल ह्यूमर्ड मतलब होता है कि बहुत ज़्यादा गुस्सैल होंगे। इंक्लाइन टू वीप, बहुत जल्दी रोज रोने लगते हैं। डिज़ायर फॉर सॉलिट्यूड, अकेले रहने का मन करता है इनका। Aversion to open air, reverse of pulsatilla, जैसे आपको बताया था ही कि इनको ओपन एयर से एवर्जन है। अब हम साइक्लामेन के माइंड rubrics की बात करेंगे, तो इसे ध्यान से पढ़िएगा। इसमें पहला है माइंड एलिमेंट फ्रॉम ग्रीफ, मतलब इसे दुख से इसकी प्रॉब्लम बनती है। पहले आपको ये मैं बता चुका हूँ कि सप्रेस ग्रीफ से इसकी दिक्कतें बढ़ती हैं, ये इसके लिए एलिमेंट का काम करता है। इसमें दूसरा पॉइंट है माइंड एलिमेंट फ्रॉम इमोशनल, ये बहुत इमोशनली होते हैं, इसलिए जो भी इमोशंस होते हैं उससे भी इनको प्रॉब्लम हो सकती है। इसमें तीसरा रूब्रिक है mind brooding grief over imaginary grief. अब इमेजिनरी ग्रीफ का मतलब क्या हुआ कि ये खुद से ही कोई इमेजिनरी ग्रीफ बना लेते हैं। जैसे कोई काम करने से पहले ये सोचने लगते हैं कि कहीं मैं कोई गलती ना कर दूं, ये काम मुझसे कुछ गलत ना हो जाए, या फिर जो मैं काम कर रहा हूँ वो सही कर रहा हूँ या गलत कर रहा हूँ, ठीक है। तो इनसे इनको प्रॉब्लम हो सकती है, इनकी दिक्कतें बढ़ सकती हैं। नेक्स्ट है mind delusions alone being world alone in the. इसका क्या मतलब हुआ कि इन्हें ऐसा लगता है कि ये पूरे दुनिया में अकेले हैं। नेक्स्ट है mind delusion mountain, he is on the ridge of the of a descending. इसका मतलब क्या हुआ कि इन्हें ऐसा लगता है कि ये पहाड़ से नीचे गिर रहे हैं। इसको रियल लाइफ में देखा जाए तो इन्हें ऐसा फील होता है कि ये अभी जिस पोजीशन पर हैं वहाँ से ये गिर रहे हैं, नीचे आ रहे हैं। नेक्स्ट है माइंड जस्टिंग एवर्जन टू, मतलब इन्हें हँसी मजाक ज़्यादा पसंद नहीं है। माइंड सेंटिमेंटल, मतलब ये सेंटिमेंटल मूड के होते हैं, माइंड के होते हैं। ओके, नेक्स्ट है mind doubtful salvation of. Salvation का मतलब होता है मोक्ष, तो इन्हें ऐसा लगता है कि कहीं मैं कोई ऐसा काम ना कर दूँ जिससे मुझे मोक्ष की प्राप्ति ना हो। नेक्स्ट है माइंड रिप्रोचिंग हिमसेल्फ, ये किसी काम को अगर गलत कर दिए तो ये हमेशा अपने आप को बार-बार कोसते रहते हैं। अगला जो पॉइंट है माइंड रूब्रिक्स में वह है परसिक्यूटेड। परसिक्यूटेड का मतलब होता है अत्याचार। तो इसे रूब्रिक्स फॉर्म में कैसे लेंगे ये मैं आपको बताता हूँ। इसमें है thinks she is alone in the world and persecuted by everyone. इसका क्या मतलब है? इसका ये मतलब है कि साइक्लामेन की जो पेशेंट है वो हमेशा सोचती है कि वो पूरे वर्ल्ड में अकेली है, पूरे दुनिया में अकेली है और हर कोई उस पर अत्याचार कर रहा है, उसे प्रताड़ित कर रहा है। Cyclamen would like to have a perfect unstinted earthly life, मतलब साइक्लामेन ये सोचती है कि उसके लाइफ में जो कुछ भी हो रहा है वो परफेक्ट हो, उसमें कुछ गलती ना हो, ठीक है। बट होता क्या है, instead there is always a defect somewhere that runs everything. उससे कुछ ना कुछ गलती होती ही होती है और उससे क्या होता है कि उसने जो भी अच्छा काम किया था वो सब खत्म हो जाता है, बस बुरा ही उसको याद रहता है। तो इसे कैसे लेंगे रूब्रिक्स फॉर्म में, mind delusions persecuted, he is persecuted everyone by. Okay, अगला जो माइंड रूब्रिक है वो है सिंपैथी, मतलब सहानुभूति या दया। तो इसे कैसे हम रूब्रिक्स फॉर्म में देखते हैं साइक्लामेन में, वो हम यहाँ पर बताते हैं। They are usually mild and contented type. Contented मतलब होता है संतुष्ट, मतलब वो बहुत ज़्यादा माइल्ड होते हैं और बहुत ज़्यादा संतुष्ट तरह के होते हैं। दूसरा पॉइंट है they are much sympathetic towards the suffering of others. दूसरों को दुख में देखकर उनके अंदर बहुत ज़्यादा दया की भावना आती है, सहानुभूति की भावना आती है। तो इसे रूब्रिक्स फॉर्म में लेना है माइंड माइल्डनेस, माइंड कंटेंट और माइंड सिंपैथेटिक। ओके, नेक्स्ट जो रूब्रिक है वो है ड्यूटी। ड्यूटी का मतलब यहाँ रिस्पॉन्सिबिलिटी और उसके काम से है, उसके वर्क से है, जो कि ऑरम और साइक्लामेन दोनों में देखने को बहुत ज़्यादा मिलता है। तो इसे कैसे लेते हैं आइए देखते हैं। Delusion she has neglected duty and desire for solitude. इसका क्या मतलब है? इसका ये मतलब है कि वो जो भी काम कर रही है या फिर वो जो भी काम कर रहा है तो उसे ऐसा लगता है कि दूसरे जो लोग हैं उसे नेग्लेक्ट कर रहे हैं, मतलब उसे अनदेखा कर रहे हैं।
तो इसलिए उसे क्या क्या करने का मन करता है, उसे अकेला रहने का डिजायर होता है, उसे अकेला रहने का मन करता है। तो इसे rubrics फॉर्म में कैसे लेंगे? पहला है mind delusion neglected duty, he has neglected his. Next है इसी में mind grief duty from neglected, और इसी तरह ले सकते हैं mind responsibility taking responsibility too seriously, जो कि औरम में भी देखने को बहुत ज़्यादा मिलता है। ओके, अब हम पढ़ेंगे साइक्लामेन के मोडालिटीज़ के बारे में। तो इसमें पहला पॉइंट आता है एग्रावेशन, कि किन किन चीज़ों से इनकी दिक्कतें बढ़ जाती हैं। तो इसमें पहला आता है ओपन एयर से, ओपन एयर से इनको एवर्जन है, कोल्ड वाटर, कोल्ड बाथिंग और मेंसेस में sitting and lying at night से एग्रावेशन होता है। एमेलियोरेशन की बात करेंगे तो इन्हें in a warm room, indoors में आराम मिलता है और मेंसेस में वॉकिंग से एमेलियोरेशन है। इसके अलावा रबिंग पार्ट से एमेलियोरेशन है। तो फ्रेंड्स, ये थी हमारी मेडिसिन CYCLAMEN EUROPAEUM. ये वीडियो आपको कैसा लगा, ये मेडिसिन आपको समझ में आई या नहीं आई, ये मुझे आप नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। इससे रिलेटेड कोई क्वेरी हो तो वो भी आप मुझसे पूछ सकते हैं, मैं उसका जवाब जरूर दूंगा। और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए and thank you for watching.